पुनर जनम होता है इससे एक इनसान का निर्मान होता है देखे जब आप कहते हैं कि मैं एक इनसान हूँ तो सबसे बाहरी रूप रिखा भौतिक शरीर की होती है योग में हम हर चीज को शरीर की तरह देखते हैं क्योंकि ये आपके लिए समझने में आसान है तो हम इस शरीर को पाँच आयामों या पाँच परतों के रूप में देखते हैं भौतिक शरीर को अनमाय कोश कहा जाता है अनमाय कोश का मतलब है अनमतलब भोजन ये भोजन शरीर है अगले को मनो मै कोश कहते हैं जिसका मतलब है कि ये मानसिक शरीर है तीसरे को प्राण मै कोश कहते हैं जिसका मतलब है उर्जा शरीर भोतिक शरीर, मानसिक शरीर और उर्जा शरीर ये तीनों आयाम भोतिक हैं इनका भोतिक अस्तित्व है भौतिक शरीर बहुत स्थूल है मानसिक शरीर थोड़ा सुक्ष में है उर्जा शरीर और भी ज्याद सुक्ष में है लेकिन ये तीनों भौतिक हैं जैसे कि लाइट बल्ब भौतिक है आप देख सकते हैं इसे जलाने वाली बिजली भी भौतिक है है ना? इसे जोड़ने वाला तार भी भौतिक है तार में बहने वाले इलेक्ट्रॉंज भी एक भौतिक अस्तित्व ही है तो इसी तरह भौतिक शरीर, मानसिक शरीर और उर्जा शरीर सभी जीवन के भौतिक आयाम है इन तीनों आयामों पर कर्म की छाप होती है शरीर पर कर्म की चाप है, मन पर कर्म की चाप है और उर्जा पर कर्म की चाप है कर्म की चाप या कर्म का धाचा ही इन्हें एक साथ रखता है कर्म वो सिमेंट है जो आपको भौत एक शरीर के साथ जोड़ कर रखता है कर्म बंधन है लेकिन साथ ही सिर्फ कर्म के कारण ही आप अपने शरीर में कायम रह सकते हैं और यहां हो सकते हैं यहीं पर आध्यात्मिक्ता मुश्किल लगती है क्योंकि अगर आप इसे हटाने की कोशिश करते हैं तो यह नहीं होता अगर आप इसे जोडने की कोशिश करते हैं, तो ये नहीं होता, आपको सिर्फ वहां होना होता है अगर आप बस होते हैं, तो ये एक पल की बात है अब अगले दो आयामों को कहते हैं, विज्ञानमायकोश और आनंदमायकोश विज्ञानमाय कोश अभौतिक है, लेकिन भौतिक से संबंद रखता है, ये एक बीच की अवस्था की तरह है, आनदमाय कोश पूरी तरह से अभौतिक है, तो विज्ञानमाय कोश और आनदमाय कोश का मतलब है कि ये आनंद शरीर है, अंदर एक आनंद शरीर है जो 100% अभौ अगर उर्जा शरीर, मानसिक शरीर और भौतिक शरीर सही आकार में हैं, केवल तभी ये आनन शरीर को थामे रख सकते हैं। अगर इन चीजों को निकाल दिया गया, तो आनन शरीर बस ब्रह्मान का एक हिस्सा बन जाएगा। जिसे आप आत्मा कहते हैं, वो असल में एक कलपना है। कि आप धीरे धीरे समझ जाते हैं कि चाबियां कहा हैं, और कर्म के धाचे को गिरा देते हैं, ताकि आप सही माएने में खत्म हो जाएं। जब कोई व्यक्ति मरता है, तो हम कहते हैं कि ये व्यक्ति नहीं रहा, ये सच नहीं है। वो इनसान अब वैसा नहीं है जैसा आप उसे जानते थे, लेकिन वो अभी भी मौजूद है. अगर आप कर्म के धांचे को सौ प्रतिशत नश्ट कर दें, अब आप अस्तित्व में विलीन हो जाएंगे. इसी को मुक्ती या महासमाधी, हिंदू परंपरा में इसे मुक्ती कहा गया है, योग की परंपरा में इसे महासमाधी कहा गया है, बौध जीवन शैली में इसे महापरी निर्वान कहा गया है, अंग्रेजी में हम इसे आम तोर पर लिबरेशन कहते हैं. मुक्ति का अर्थे जीमन और जन्म और मृत्यू की प्रक्रिया से आजाद हो जाना मुक्ति का मतलब है शरीर और मन के बुनियादी धाचों से आजाद हो जाना और इसके लिए कर्म का धाचा ही वो धागा है जो इन चीजों को एक साथ बांदे रखता है तो जब कोई इंसान मरता है तो जाहिर है कि भौत एक शरीर वो चीज है जिसे आपने धर्ती से उधार लिया था तो शरीर सिर्फ धर्ती है है ना आप समझे ये भौत एक शरीर बस धर्ती का एक टुकड़ा है जो अभी इस तरह उचल कूत कर रहा है लेकिन आपको इसके एक एक पर्मानू को वापस करना होगा ब्याज नहीं लगेगा लेकिन आपको हर पर्मानू वापस करना होगा आपको एक भी पर्मानू ले जाने की इजाज़त नहीं है कोई भी नहीं ले जा सका भौत एक शरीर अलग होकर गिर जायेगा लेकिन आपके करमों की मात्रा के आधार पर आपका मांसिक शरीर और प्राणिक शरीर बने रहते हैं अगर करम का ढाँचा बहुत तीवर है, अभी खत्म नहीं हुआ है तो इसे खत्म करना होता है अगर कर्म कमजोर हो गया है क्योंकि ये अपना दौर पूरा कर चुका है तब वो बड़ी आसानी से दूसरा शरीर पालेगा अगर इसे नया शरीर पाना है तो इस धाचे की तीवरता को कम होना होगा इसे निश्क्रिय होना होगा अगर ये बहुत तीवर है तो ये नहीं खोच सकता इसे इंतजार करना होगा तो इनहीं को आप भूत कहते हैं कोई मर गया है लेकिन उसके कर्म का धाचा अभी भी तीवर है क्योंकि वो अभी खत्म नहीं हुआ है अब उसे दूसरा शरी ढूणने के लिए काफी ज्यादा समय चाहिए वो अभी भी मौजूद है उसके कर्म का धाचा जितना ज्यादा तीवर होगा वो उतना ही ज्यादा दिखेगा या लोग उसको अनुभव करेंगे आपके चारों रैसे अंगिनत प्राणी है चाहे आपको पता हो या ना हो लेकिन उनमें से अधिकतर को आप अनुभव नहीं करेंगे क्योंकि उनके कर्म खाली हो चुके है वो बस थोड़ा और खाली होने का इंतजार कर रहे है इससे पहले कि उन्हें एक नया शरीर मिले लेकिन अगर उनके कर्म बहुत तीवर है इसलिए लोगों ने आपको बताया है कि अगर किसी की अप्राकृतिक मौत होती है दुरगटना में या आत्महत्या से या किसी दूसरी तरह से तो वो भूत बन जाएंगे जो बूढ़े होकर मरते हैं अगर कोई अपने इस जीवन के लिए निर्धारत कर्मों को पूरी तरह पूरा कर लिता है तो वो बस यूँ ही मर जाएगा बिना किसी बीमारी के बिना एक्सिडेंट के बिना किसी चोट के जब कोई व्यक्ति ऐसे मरता है बस यूँ ही तो वो कुछ घंटों में ही दूसरा शरीर पा जाएगा तभी इस परंपरा में कहा गया है कि अगर कोई अपना जीवन पूरा करके शांती के साथ मरता है तो ये मरने का सबसे अच्छा तरीका है क्योंकि उसे इंतजार नहीं करना पड़ेगा नया जीवन तुरन शुरू हो जाएगा जब आप आध्यात्मिक मार्क पर चलते हैं तब हर आध्यात्मिक साधक का अंतिम लक्ष होता है कि वो इस पूरी प्रक्रिया को तोड़ना चाहता है या अगर इसे दूसरी तरह से देखें तो हम कह सकते हैं कि जिसे आप अभी अपनी आत्मा कहते हैं वो एक बुलबुले की तरह है बुलबुले की बाहरी खोल आपके कर्म का धाचा है अंदर हवा है मान लीजे कि आप बुलबुला तोड़ देते हैं आप बुलबुले को फोड़ देते हैं तो हवा कहां गई? आपकी हवा कहां गई? अब आपकी हवा जैसी कोई चीज नहीं है ये हर चीज का हिस्सा बन गई है तो अब जिसे आप आत्मा कहते हैं वो कालपनिक है क्योंकि आपके आत्मा या मेरी आत्मा या किसी और की आत्मा जैसी कोई चीज नहीं होती अभी ये असीमित्ता एक सीमित कर्म के धांचे में बंध है तो इससे आपको ऐसा हैसास होता है जैसे कि ये एक अलग हिकाई हो अगर आप उन चाभियों को अलग कर देते हैं जो कर्म के धांचे को बानती हैं तब ये बस ध्वस्त हो जाता है तो मृत्यू के बाद का जीवन, अगला जनम इस सारी बकवास में विश्वास मत कीजिए लेकिन अभी अगर आप यहां बैठते हैं और बस अपनी आँखे बंध करते हैं आप साफ साफ देख सकते हैं कि आप इस शरीर से परे भी कुछ हैं है न?